हेलो बच्चों, कैसे बेटा? मैं हूं अर्जुन, आपका मैथमेटिक्स मेंटर, और pw के इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। बेटा statistics के हमारे ऑलरेडी दो लेक्चर्स हो गए थे। I hope आप सब लोगों ने वो लेक्चर्स देखे होंगे, और आज हम statistics का नेक्स्ट लेक्चर कंटिन्यू करने वाले हैं जो कि है हमारा लेक्चर नंबर थ्री। और आज के लेक्चर में हम क्या कवर करने वाले हैं इसको देखने से पहले एक बार क्विकली रिकैप करते हैं कि हमने प्रीवियस क्लास में क्या-क्या देखा था। तो बेटा प्रीवियस क्लास में हमने डिस्कस किया था statistics ये वर्ड का मतलब क्या होता है, इसका एक्चुअल मीनिंग क्या होता है, कहां से आया था ये वर्ड। उसके बाद हमने देखा था डेटा क्या होता है और उसके types क्या-क्या होते हैं, जिसमें हमने primary and secondary data discuss किया था। और उसके बाद प्रैक्टिस सेट 7.2 की क्वेश्चंस भी हमने सॉल्व किए थे। I hope सबको एकदम क्लियर होगा। तो आज हम थर्ड लेक्चर कंटिन्यू करने वाले हैं और इसमें कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट्स आज हम डिस्कस करने वाले हैं जो कि आपको हायर स्टैंडर्ड में भी काम आ सकते हैं। ठीक है बेटा, तो आज हम क्या-क्या डिस्कस करने वाले हैं, आज हम देखेंगे बेटा Classification Of Data क्या होता है, डेटा को क्लासिफाई क्यों करते हैं और वो क्या होता है, उसको कैसे कैसे क्लासिफाई हम कर सकते हैं। Then frequency distribution table क्या होता है, और उसके बाद प्रैक्टिस सेट 7.3 के क्वेश्चंस आज हम डिस्कस करने वाले हैं। सो are you all ready? चलो स्टार्ट करते बेटा। तो सबसे पहले यार Classification Of Data क्यों करते हैं, क्यों आ, उसको क्लासिफाई करना क्यों जरूरी है, तो एक एग्जांपल के तौर पे समझते हैं बेटा। जैसे कि मेरे पास कुछ डेटा है, मान लो एक स्कोर है मेरे पास ऐसा कुछ तो भी टू थ्री फोर है, seven, then two again three six nine five zero two seven, ठीक है। ऐसा कुछ एक रैंडम डेटा आप ले लो, हो सकता है इसमें और भी एंट्रीज होंगे, बट हम एग्जाम्पल ले रहे हैं यहाँ पे कि ऐसा कुछ मेरे पास डेटा है और इस डेटा को मुझे स्टडी करना है। मैं आपको एक क्वेश्चन पूछ रहा हूं इस डेटा के बेसिस पे कि बताओ यहाँ पे आ, टू जो नंबर है वो कितनी बार आ रहा है, टू नंबर कितनी बार आ रहा है, तो आपको पूरा डेटा एक बार चेक करना पड़ेगा। अब ये तो भी एक ही लाइन में, ऐसा अगर पूरा इतना सारा डेटा अगर होता और आपको मैं क्वेश्चन पूछता कि बताओ यार यहाँ पे टू कितनी बार आ रहा है, तो कितना हेक्टिक होता ना कि आपको पूरा का पूरा डेटा को गो थ्रू करना पड़ता है और वहां से आपको चेक करके देखना पड़ेगा, हाँ टू यहाँ पे दस बार आ रहा है या फिर फिफ्टीन टाइम्स आ रहा है या फिर ट्वेंटी टाइम्स, जो भी है। यहां पे अगर इस डेटा की मैं बात करूं तो एक दो तीन है ना, थ्री टाइम्स आ रहा है टू, और अगर मैं थ्री की बात करूं तो वन टू ये दो बार आ रहा है। अब ये डेटा फिर भी छोटा है, इसको अगर हम बढ़ा देंगे तो बहुत मुश्किल हो जाएगा हर एक डेटा को आइडेंटिफाई करना, हर एक को हमें मतलब पूरे डेटा को गो थ्रू करके हमें जो भी क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं उसके आंसर्स देने पड़ेंगे, तो ये थोड़ा सा हेक्टिक बनेगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इस डेटा को अगर क्लासिफाई करते हैं, थोड़ा प्रॉपरली अरेंज अगर करते हैं तो आसान हो जाएगा हमें उस क्वेश्चन के आंसर देने में, या फिर इस डेटा में आपको जो भी कुछ रिजल्ट चाहिए, जो भी कुछ आउटपुट चाहिए, उसको अगर आपको फाइंड आउट करना है तो उसके लिए उसको प्रॉपर अरेंज करना पड़ेगा। तो क्या कर सकते हैं हम, इसको टेबल के फॉर्म में अरेंज कर सकते हैं। यस, कैसे करेंगे देखो, अगर इसको मैं टेबल के फॉर्म में अरेंज करता हूं तो थोड़ा सा आसान हो सकता है। कैसे देखो, मान लो अभी ये मेरे पास स्कोर है बेटा, तो इसको मैं लिखता हूं ऐसा स्कोर, है ना। यहां पे मैं और एक नया वर्ड इंट्रोड्यूस करूंगा आपके लिए, टैली मार्क। हो सकता है आपने इसके पहले सुना हो, है ना, टैली मार्क। और यहां पे मैं लिखता हूं बेटा फ्रीक्वेंसी, ठीक है। ये तीनों का मतलब मैं आपको अच्छे से समझाऊंगा, डोंट वरी। तो सबसे पहले हम क्या करते बेटा, यहां पे लेफ्ट साइड में स्कोर जो है ना, जैसे अभी टू है तो मैं यहां पे लिखूंगा टू। अब कितनी बार है उससे हमें कुछ लेना नहीं अभी, तो टू मैं लिख रहा हूं यहाँ पे। देन और कौन सा स्कोर है यहाँ पे, थ्री भी है नंबर, फोर भी है, फाइव है क्या है, सिक्स है, यस, सेवन है, हाँ सेवन भी है, एट है क्या, एट नहीं है, बट नाइन है ना। तो यहाँ पे मैंने स्कोर्स लिख दिए कि मेरे पास जो नंबर्स है वो two three four five six nine ऐसे कुछ नंबर्स है। अब एक काम करते हैं, मेरे पास टू कितनी बार आ रहा है, वन टू और थ्री। तो हम क्या करेंगे, इसको काउंट करेंगे कि टू मेरे पास थ्री टाइम्स आ रहा है, तो यहां पे मैं थ्री लाइंस ऐसे ड्रॉ करूंगा, थ्री वर्टिकल लाइंस, है ना। इसी को हम क्या बोलते हैं बेटा, टैली मार्क बोलते हैं, है ना। मतलब टू ये स्कोर थ्री टाइम्स आ रहा है। और फ्रीक्वेंसी मतलब क्या, वो कितनी बार आ रहा है, कोई डेटा कोई स्कोर जो है वो कितनी बार रिपीट हो रहा है, तो उसको हम बोलते हैं फ्रीक्वेंसी। तो ये थ्री टाइम्स आ रहा है तो यहां पे लिखेंगे थ्री। समझ में आ रहा है? अब थ्री है तो वन टू, बस दो ही बार आ रहा है, तो यहाँ पे दो वर्टिकल लाइंस और इधर लिखेंगे बेटा टू। अब फोर कितनी बार है, एक ही बार आ रहा है, तो एक वर्टिकल लाइन और यहाँ पे लिखेंगे वन। देन फाइव कितनी बार आ रहा है, एक ही बार है, तो यहाँ पे एक वर्टिकल लाइन और इधर वन आएगा, ठीक है। देन सिक्स कितनी बार है, एक ही बार है, है ना, तो सिक्स भी एक ही बार आ रहा है, इधर एक वर्टिकल लाइन और इधर वन आएगा, ठीक है, ये वन वन है। सेवन कितनी बार है, सेवन भी एक और दो बार है, है ना, तो यहाँ पे दो वर्टिकल लाइंस और इधर आएगा टू। नाइन कितनी बार है, एक ही बार है, ठीक है। एक्चुअली यहाँ पे जीरो भी था, तो नाइन को यहाँ पे एक वर्टिकल लाइन और ये आएगा वन। जीरो को मैं हटा देता हूँ, है ना, क्योंकि अभी सबको चेंज करना पड़ेगा फिर। यहाँ पे टू और सेवन था। क्लियर बेटा? तो जो भी डेटा आपके पास है उसको अगर हम टैबुलर फॉर्म में लिखेंगे तो थोड़ा सा कंपैरेटिवली आसान हो जाएगा। अब अगर आपके पास मान लो डेटा टेबल के फॉर्म में था, ऐसा ही डेटा था, और यहां पे आपको मैं क्वेश्चन पूछता हूं कि बताओ इसमें टू कितनी बार आ रहा है, तो आप फटाक से बता देंगे टू थ्री टाइम्स आ रहा है, क्योंकि टेबल को देख के सिंपली जो कुछ भी आपको क्वेश्चन पूछा जा रहा है फटाफट आप आंसर दे सकते हैं। सेवन कितनी बार आ रहा है तो आप बोलेंगे दो बार आ रहा है, है ना। अब बताओ यहां पे हाईएस्ट मतलब हाईएस्ट स्कोर कितनी बार आ रहा है, तो हाईएस्ट स्कोर यहाँ पे नाइन है और वो एक ही बार आ रहा है, है ना। तो टेबल की हेल्प से अब हमें क्वेश्चन के आंसर देना बहुत आसान हो गया है as compare to the previous data. तो ये रॉ डेटा था, इसको हमने ऐसे ऐसे स्प्रेड करके रखा था, प्रॉपरली उसको अरेंज नहीं किया था, हमने उसको टेबल के फॉर्म में अरेंज कर दिया, तो ये अभी आसान हो गया इसको स्टडी करना। आई होप सबको क्लियर होगा। तो इसको बोलते बेटा ये जो लिखा है मैंने इसको हम बोलते हैं फ्रीक्वेंसी टेबल। इसको हम क्या बोलेंगे? फ्रीक्वेंसी टेबल बोलेंगे या फिर फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन बोलते हैं, जिसमें स्कोर आएगा, टैली मार्क आएगा और फ्रीक्वेंसी आएगा, तो इसको फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल भी बोलते हैं। क्लियर बेटा? तो आई होप सबको क्लियर होगा कि फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल का मतलब क्या होता है। ये है हमारा फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल, ठीक है, समझ में आया फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल क्या होता है? क्लियर। अब और एक एग्जांपल से देखते हैं, जैसे आपके बुक में एग्जांपल दिया था, ये जो सिक्स है, मान लो यहाँ पे एक टैली मार्क है तो फ्रीक्वेंसी कितना है उसका? वन है। सेवन जो स्कोर है उसके सामने दो वर्टिकल लाइंस है, मतलब दो टैली मार्क्स है, तो यहाँ पे हम बोलेंगे कि वो दो बार आ रहा है, उसकी फ्रीक्वेंसी क्या है? दो है। अब ये फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे हम कुछ डेटा लिखते हैं, जैसे यहाँ पे एट है, मान लो यार ये थ्री टाइम्स आ रहा है या फिर फोर टाइम्स आ रहा है, तो मैं फोर वर्टिकल लाइंस और यहाँ पे फोर लिखूंगा, राइट। अब ये क्या होता है सर, ये क्रॉस ऐसा क्यों किया हुआ है? बेटा एक रूल है वो, क्योंकि क्या होता है ना, जैसे अभी मैं फाइव अगर होंगे या फिर सिक्स ऐसे मेरे पास स्कोर है, एक दो तीन चार पांच छह, तो इसको भी काउंट करना थोड़ा सा ना डिफिकल्ट हो जाता है, है ना, इसको काउंट करना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है, इसलिए हमने क्या किया, पांच पांच के बंच बना दिए। जैसे ही चार कंप्लीट हो जाते हैं, पांचवा अगर आता है एंट्री तो हम क्या करेंगे, इसको ऐसा लाइन बनाएंगे ना। तो अब ये रीड करना कितना आसान है, देखो ऐसे अपने पास अब अगर चार बंच होंगे, जैसे देखो अभी ये चार, एक दो तीन चार, एक, एक दो तीन चार और ये पांच है ना। तो अब देखो ऐसे करने की बजाय मैं अगर ऐसा करता one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen है ना, भले ये भी फिफ्टीन है ये भी फिफ्टीन है, बट इनको रीड करना थोड़ा सा मुश्किल है, हो सकता है एक आधा मिस हो जाए बीच में। और ऐसे पांच पांच के तीन अगर बंच हमें दिखते हैं तो क्लियरली समझ में आता है कि ये टोटल फिफ्टीन है, है ना। तो इसको रीड करना और इसको रीड करना सिंपल कौन सा है, ये वाला सिंपल है। पांच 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 के बंच हमें दिख रहे, तो इसलिए हम क्या करते हैं, हर बार पांच पांच वाले जो एंट्रीज है उनको ऐसे करेंगे, चार वर्टिकल लाइंस और एक क्रॉस वाला। तो टैली मार्क लिखने का एक तरीका है बेटा, क्लियर। तो चार होने के बाद पांचवा हम क्रॉस में लिखेंगे, तो इससे हमें कैलकुलेशन में या फिर काउंट करने में एकदम आसान हो जाता है। तो जैसे यहाँ पे फोर लिखा मैंने तो वन टू थ्री फोर, तो ऐसे ही आप बाकी का भी डेटा भर सकते हैं, है ना। यहाँ पे जितने लाइन्स है या फिर जितने टैली मार्क्स है उधर उतना नंबर लिख सकते हैं आप। ये बाकी का कर लेंगे, आपके बुक में एक एग्जांपल दिया था, उसी के अकॉर्डिंग ये फ्रीक्वेंसी टेबल वहां पे बनाया हुआ था, फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल। क्लियर बेटा? तो देखो उसी का पार्ट आगे कंटिन्यू किया है। तो यहाँ पे टोटल आपको एंट्रीज 50, वो बुक में एक एग्जांपल दिया था उसी से डायरेक्ट डेटा उठाया था मैंने। तो जैसे देखो यहाँ पे पांच और ये छह, तो ये देखो छह नंबर है, ये चार है तो यहाँ पे चार है। तो उसके अकॉर्डिंग जो भी डेटा आपको दिया उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे टैली मार्क और फ्रीक्वेंसीज फिल कर सकते हैं। और टोटल वहां पे जो एग्जाम्पल बुक में था वो 50 था, इसलिए यहाँ पे टोटल आया था। ये टोटल क्या होता है, ये जो फ्रीक्वेंसीज है इन सबका एडिशन अगर करेंगे तो यहाँ पे आएगा टोटल, जिसको हम एन से डिनोट करते हैं, और एन का मतलब होता है टोटल फ्रीक्वेंसी, है ना, फ्रीक्वेंसी का सबका एडिशन। तो यहां तक आपको इतना तो क्लियर हुआ होगा बेटा कि फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल होता क्या है, जिसमें एक साइड में स्कोर या फिर उसको क्लास बोलते हैं, टैली मार्क होता है और यहाँ पे फ्रीक्वेंसी होता है। ये तीन चीजों को अगर हम ध्यान से देखेंगे तो यहां से आपको फ्रीक्वेंसी टेबल समझ में आएगा, या फिर उसको फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल हम बोलते हैं। क्लियर बेटा? चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखो ये जो फ्रीक्वेंसी टेबल है इसको दो टाइप में डिवाइड किया गया है, क्लास मार्क या फिर क्लास जो है इनको लिखने के लिए हमने दो टाइप में डिवाइड कर दिया है। एक होता है बेटा इंक्लूसिव मेथड, जिसको हम discrete क्लासेस भी बोलते हैं। discrete मतलब वो continuous नहीं रहेंगे, उसका मतलब मैं अच्छे से भी समझाता हूं। देखो इंक्लूसिव का मतलब होता है discrete. अब discrete का मतलब क्या होता है, जैसे देखो यहां पे आपको दिख रहा होगा सिक्स टू टेन है तो उसके बाद डायरेक्ट इलेवन है, मतलब एक का गैप है, ये continuous नहीं है, ये discrete है। यहां पे देखो फिफ्टीन के बाद डायरेक्ट सिक्सटीन आ रहा है, ठीक है, और सिक्सटीन ट्वेंटी, तो यहां पे भी आगे कुछ और आ सकता है, बट यहां तक अगर आप इसको समझ लेंगे तो आपको समझ में आ रहा होगा ये continuous नहीं है, ये discrete है। अब इसको इंक्लूसिव क्यों बोला जाता है? discrete का मतलब तो आपको समझ में आया कि ये continuous का अपोजिट होता है discrete. discrete मतलब यहां पे गैप होगा, तो गैप दिख रहा है आपको, बराबर। अब इंक्लूसिव का मतलब क्या होता है वो मैं अच्छे से समझाता हूं। इंक्लूसिव का मतलब होता है अगर आपके पास यहां पे सिक्स या फिर टेन है तो दोनों भी नंबर्स इसमें इंक्लूडेड होंगे। फॉर एग्जांपल मेरे पास डेटा है, एक डेटा है मेरे पास सिक्स है, सेवन है, एट है, नाइन पॉइंट फाइव है, टेन है और इलेवन है, ठीक है। तो छह से लेके दस के बीच वाले सारे के सारे नंबर इसमें इंक्लूड होंगे, टेन भी इसमें इंक्लूड होगा और सिक्स भी इंक्लूड होगा, मतलब यहां तक के सारे के सारे एंट्रीज इसी क्लास में इंक्लूडेड रहेंगे। सिक्स भी इंक्लूड होगा और टेन भी इंक्लूड होगा, मतलब लोअर लिमिट और अपर लिमिट दोनों भी इंक्लूडेड है, और इसलिए इसे हम क्या बोलते हैं बेटा, इंक्लूसिव, दोनों भी इंक्लूडेड है। समझ में आ रहा है? लोअर क्लास का जो एंट्री है वो भी और अपर क्लास का एंट्री दोनों भी इंक्लूडेड है, और इसलिए हम इसे इंक्लूसिव बोलते हैं। अब यहाँ पे गैप है इसलिए हम इसको discrete बोलते हैं। I hope सबको क्लियर होगा, है ना। तो इंक्लूसिव क्या होता है सबको क्लियर है। जैसे यहाँ पे देखो While preparing this table, 6, 10 and all scores between them are included in the class 6 to 10. 6, 10 और 6 और 10 के बीच वाले सारे के सारे एंट्रीज इसमें इंक्लूडेड है। जैसे इसमें 11 और 15 वो भी इंक्लूड रहेंगे और उनके बीच वाले नंबर्स भी इंक्लूड रहेंगे। अब इसका थोड़ा सा डिफरेंस हम नेक्स्ट वाला टाइप में देखेंगे जो कि है हमारा एक्सक्लूसिव। उसमें क्या फर्क होता है तो उससे आपको और क्लियर हो जाएगा बेटा। देखो सेकंड टाइप है हमारा एक्सक्लूसिव मेथड, जिसको हम continuous बोलते हैं, बराबर। इंक्लूसिव discrete था तो एक्सक्लूसिव क्या होगा, ऑब्वियसली continuous होगा। अब continuous में आपको क्लियरली दिख रहा होगा, हाँ अभी देखो ये continuous नहीं है, इसमें प्रॉब्लम क्या आ रहा था उसकी वजह से हमने एक्सक्लूसिव मेथड डिस्कवर किया, ये यहाँ पे एक्सप्लेन किया जा रहा है। अब जैसे देखो ये प्रीवियस वाला ही इंक्लूसिव वाला ही है, तो 6 टू 10 है, 11 टू 15 है, 16 टू 20 है। तो इसमें एक प्रॉब्लम आ रहा था कि अगर कोई एंट्री ऐसी होगी यार 10.3, उसको कहां पे कंसीडर करें, फिर इसमें भी नहीं कर सकते, इसमें भी नहीं कर सकते, क्योंकि ये तो 6 से 10 ही इंक्लूड करेगा, फिर 10.3 इसमें भी नहीं जा सकता और इसमें भी नहीं जा सकता। तो ऐसे अगर कोई एंट्री हमें मिलती है तो वो तो इंक्लूसिव में हम कवर कर ही नहीं पाएंगे, बराबर। तो उसके लिए हमने क्या किया, फिर एक्सक्लूसिव मेथड फाइंड आउट किया। और एक्सक्लूसिव मेथड में क्या होता है ये देखो, 5 टू 10, अब तुरंत 10 यहां पे दिख रहा है आपको, continuous है ना, 10 इधर भी इधर भी है, 15 इधर भी है, 20 इधर भी है ना। तो अब अगर यहां पे कोई एंट्री ऐसी आती है, मान लो 10.3, उसको हम कहां पे कंसिडर करेंगे, उसको हम कंसिडर करेंगे यहां पे, ठीक है। तो इसका मैं पहले रूल आपको बता देता हूं, इसका मतलब पहले समझा देता हूं बेटा। एक्सक्लूसिव, इसको एक्सक्लूसिव क्यों बोलते हैं, इसको एक्सक्लूसिव इसलिए बोलते हैं क्योंकि यहां पे 5 टू 10 में सिर्फ 5 कवर होगा, 10 कवर नहीं होगा, 10 एक्सक्लूडेड है यहां पे। 10 कहां पे कवर होगा, 10 यहां पे कवर होगा। समझ में आ रहा है? ये ध्यान से सुनो क्योंकि आपको इसके ऊपर क्वेश्चन सॉल्व करने हैं बेटा। एक्सक्लूसिव क्यों बोलते हैं, क्योंकि अपर अपर जो लिमिट है उसमें ये अपर वाला स्कोर जैसे 10 अगर आता है तो वो एक्सक्लूड किया गया है, 10 यहां पे हम कंसीडर नहीं करेंगे। 10 को कहां कंसीडर किया जाएगा, लोअर लिमिट में। लोअर लिमिट कहां पे है, यहां पे। अपर लिमिट को यहां पे एक्सक्लूड किया गया है, जैसे 10 अगर आता है तो वो यहां पे नहीं कंसीडर किया जाएगा, यहां पे कंसीडर किया जाएगा। मान लो अगर 15 आता है तो 15 को हम यहां पे कंसीडर नहीं करेंगे, ये 10 टू 15 है बट अप टू 15 है, 15 एग्जैक्टली अगर आता है तो उस क्लास में कंसीडर नहीं किया जाएगा, वो नेक्स्ट क्लास में कंसीडर किया जाएगा। 15 को कहां पे कंसीडर करेंगे, यहां पे। समझ में आ रहा है? फिर से एक बार बता रहा हूं, जैसे अभी 5 टू 10 है तो 5 टू 10 का मतलब क्या होता है बेटा, यहां पे 5 को कंसीडर किया जाएगा बट 10 को कंसीडर नहीं किया जाएगा। 10 तक मतलब 9.99 तक लिया जाएगा बट 10 यहां पे कंसीडर नहीं किया जाएगा, 10 को हम यहां पे कंसीडर करेंगे, ठीक है।
तो जो अपर क्लास है उसको एक्सक्लूड किया गया है और इसलिए इसको हम बोलते हैं एक्सक्लूसिव मेथड, इसलिए इसको हम बोलते हैं एक्सक्लूसिव मेथड, ठीक है, एक्सक्लूसिव मेथड। देन सेकंड है बेटा, इसको continuous हम बोलते हैं। continuous क्यों बोलते हैं? जैसे यहां पे लिखा होगा देखो, ये देखो एक्सक्लूसिव मेथड या फिर continuous. तो continuous हम क्यों बोलते हैं? क्योंकि आपको दिख रहा है यहाँ पे, ये देखो टेन कंटिन्यू हो रहा है, फिफ्टीन, ट्वेंटी, और इंक्लूसिव में ऐसा नहीं था, फाइव टू टेन तो इलेवन टू सिक्सटीन ऐसा कुछ तो भी आ रहा था, बराबर ना। तो गैप आ रहा था बीच में, यहां पे कोई गैप नहीं है और इसलिए इसको हम क्या बोलते हैं बेटा, continuous बोलते हैं। एक्सक्लूसिव क्यों बोलते हैं? क्योंकि यहां पे अपर लिमिट जो है उसको एक्सक्लूड किया गया है, वो स्कोर उसमें नहीं आएगा, वो नेक्स्ट लोअर लिमिट में आएगा। आई होप सबको क्लियर है, ठीक है। तो ये दो मेथड्स थे बेटा। अब आगे बढ़ते हैं। अब देखो पूरा का पूरा एक बार रिवाइज करते हैं। फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल इसमें होते हैं बेसिकली तीन टाइप। एक होता है अनग्रुप्ड। अनग्रुप में हम क्लासेस नहीं बनाते, जैसे कि भाई देखो कोई डेटा है, सबसे पहले इधर सबसे फर्स्ट स्लाइड में मैंने बताया था, ये देखो इसमें कोई क्लास नहीं बनाया हमने, जैसे टू टू फोर, देखो इसी को मैं और सिंपल करने के लिए क्या कर सकता था, टू टू फोर एक क्लास बनाओ, फोर टू सिक्स एक क्लास बनाओ, सिक्स टू एट एक क्लास बनाओ और एट टू टेन क्लास बनाओ। इसको और सिंपल अगर करना है तो मैं क्या कर सकता था बेटा, ये जो स्कोर है इसको मैं जीरो टू फाइव कर सकता था और फाइव टू टेन कर सकता था, खत्म। इतने सारे एंट्रीज करने की जरूरत है ही नहीं। जीरो टू फाइव में कितने हैं, जीरो टू फाइव में जैसे भी देखो यहां तक आ रहा है, है ना, फोर तक ले लूंगा मैं क्योंकि फाइव तो इसमें चला जाएगा ना, तो थ्री टू फाइव और ये सिक्स, मतलब यहाँ पे सिक्स है फ्रीक्वेंसी और उसके बाद ये टू और ये थ्री फाइव, खत्म, बन गया मेरा फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल, है ना। तो अगर मैं इसको ग्रुप फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल बनाऊंगा, ये है बेटा ग्रुप्ड, जैसे देखो यहाँ पे आपको ग्रुप दिख रहा है zero to five, five to ten, यहाँ पे कोई ग्रुप नहीं है, तो इसको हम बोलेंगे अनग्रुप फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल। इसको और सिंपल करना है तो हमने बना दिया ग्रुप फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल, जहां पे हम क्लासेस बनाते हैं zero to five, five to ten, ten to fifteen, और उसी को फिर फर्दर दो, दो पार्ट में डिवाइड किया है, एक होता है इंक्लूसिव और दूसरा होता है एक्सक्लूसिव। इंक्लूसिव में वो होता है बेटा discrete, गैप होता है, और एक्सक्लूसिव में गैप नहीं होता है, वो continuous होता है। क्लियर है? तो फिर से एक बार रिवाइज करते हैं। ये देखो यहां पे दिख रहा है आपको, हाँ, फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन होता है बेसिकली दो टाइप का, ग्रुप अनग्रुप्ड होता है, एक होता है ग्रुप्ड। अनग्रुप में जैसे age of ninth standard student है फोर्टीन एज ट्वेल्व लोगों की है, फिफ्टीन एज वाले ट्वेंटी थ्री है और सिक्सटीन एज वाले टेन है। ये अनग्रुप्ड है। अगर इसको ग्रुप करेंगे, जैसे अभी शू साइज है, शू साइज है उसको हम इंक्लूसिव मेथड में यहां पे रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो टू टू फोर ट्वेल्व परसेंट का है, फाइव टू सेवन ट्वेंटी नाइन परसेंट का शू साइज है और एट टू टेन सेवन परसेंट का शू साइज है। अब यहां पे आपको क्लियरली गैप दिख रहा होगा और ये गैप मतलब होता है इंक्लूसिव, इसी को हम बोलते हैं discrete. अगर यहां पे किसी का साइज फोर पॉइंट फाइव आता है ना, तो उसको हम यहां पे दिखा ही नहीं सकते, फोर पॉइंट फाइव इसमें भी नहीं आता और इसमें भी नहीं आता, तो ये प्रॉब्लम है इंक्लूसिव का। समझ में आ रहा है?
यस। अब एक्सक्लूसिव में क्या होता है? एक्सक्लूसिव तो होता है continuous, मतलब इसमें कोई भी मिसिंग नहीं होगा। जैसे 150 इधर भी इधर भी देखो continuous हो रहा है, है ना। तो मतलब अगर 150 आता है तो हम इसमें इंक्लूड नहीं करेंगे, किसमें इंक्लूड करेंगे? इसमें इंक्लूड करेंगे, बराबर है। 150 इसमें इंक्लूड करेंगे। समझ में आ रहा है ना डिफरेंस क्या होता है? यस। तो देखो 145 टू 150 में 18 स्टूडेंट्स हैं जिनकी हाइट 145 टू 150 है, बट 150 अगर आता है तो इसमें जाएगा। 150 टू 155 के कितने स्टूडेंट्स हैं? 27 है, बट 155 जिसकी एग्जैक्टली 155 हाइट होगी उसको हम लास्ट क्लास में डालेंगे। ये तो क्लियर है बेटा। तो अपर क्लास लिमिट को यहाँ पे एक्सक्लूड किया जाता है और इसलिए इसको हम एक्सक्लूसिव मेथड बोलते हैं, जो जिसका दूसरा नाम continuous मेथड भी या फिर continuous क्लासेस भी है। क्लियर बेटा? सबको क्लियर है? चलो फिर आगे बढ़ते हैं। कुछ क्वेश्चंस आज हम सॉल्व करते हैं यहाँ पे। उसके पहले हम कुछ टर्म्स देखते हैं कि किसका मतलब क्या होता है। अब ये क्लास में जो वर्ड यूज कर रहा हूं उसका मतलब क्या होता है मैं आपको फटाफट समझा देता हूं। ये आप बाद में पढ़ लेना, ये नोट्स के लिए आप, अ, रख लेना आपके पास। क्लास का मतलब क्या होता है, जैसे देखो when the observations are divided into suitable group, यहां पे देखो ये जो ग्रुप आपको दिख रहा है 145 टू 150, 150 टू 155, ये क्लास है, ये वाला एक क्लास है, ये दूसरा क्लास है, ये तीसरा क्लास है, एक क्लास, ये दूसरा क्लास, ये तीसरा क्लास। तो इसको बोलते बेटा क्लास। एक बार देख लो, when the observations are divided into suitable groups, each of the group is called class. I hope class वाला डेफिनेशन सबको क्लियर है। क्लास लिमिट क्या होता है? क्लास लिमिट क्या है? द एंड वैल्यूज, जैसे अभी देखो ये है lower class limit 145, this is upper class limit 150। मतलब इस क्लास की लिमिट क्या है? 150 से लेके, सॉरी 145 से लेके 150। इस क्लास की लिमिट क्या है? 8 से लेके 10, बराबर। क्लास लिमिट का मतलब क्या होता है? कहां से कहां तक वो क्लास वैलिड है, 8 से 10 तक है। समझ में आ रहा है? तो इसको हम बोलते हैं क्लास लिमिट। इसमें 8 को बोलेंगे लोअर क्लास लिमिट और 10 को बोलेंगे upper class limit. I hope class limit भी आपको क्लियर है। ये देखो, देन फ्रीक्वेंसी क्या होता है? फ्रीक्वेंसी तो मैंने आपको ऑलरेडी क्लियर कर दिया था बेटा। फ्रीक्वेंसी मतलब ये कितनी बार आ रहा है ना, 145 से 150 हाइट कितने स्टूडेंट की है, तो कितने स्टूडेंट्स है उसको हम बोलेंगे फ्रीक्वेंसी। तो 18 स्टूडेंट की है तो वो हो गया बेटा फ्रीक्वेंसी, राइट। यहाँ पे आप पढ़ सकते जो भी है। Now in the above table there are 20 observations in the class 11 to 15, hence frequency of the class is 11. Uh, frequency of the class 11 to 15 is 20. जैसे यहाँ पे भी आपको दिख रहा है बेटा, इस क्लास में कितने स्टूडेंट्स हैं? 12। तो इस क्लास की फ्रीक्वेंसी क्या है? 12 है। इस क्लास की फ्रीक्वेंसी 29 है। तो फ्रीक्वेंसी का मतलब क्लियर है, यस। अब नेक्स्ट टर्म आती है बेटा क्लास विड्थ और क्लास साइज और क्लास इंटरवल, ये तीनों का मतलब एक ही होता है। क्लास विड्थ या फिर क्लास साइज। अब इसकी क्लास साइज कितनी है? 5। उसके लिए क्या करेंगे? Higher upper class limit minus lower class limit करो तो आपको क्लास साइज मिल जाएगी। जैसे मैं आपको पूछता हूं 10 टू 15 इस क्लास की साइज क्या है, तो आप क्या करेंगे? Higher class limit minus lower class limit करो तो 5 आ रहा है। क्लियर दिख रहे हैं दोनों के बीच में गैप कितना है? 5 का है। तो इस क्लास की साइज क्या है? 5। समझ में आ रहा है? तो उसको हम बोलते हैं क्लास साइज। अब क्लास मार्क क्या होता है? This is very very important है ना, इसके ऊपर क्वेश्चन भी आ सकता है एग्जाम में। The average of the lower class minus, sorry, average of the lower class limit and the upper class limit for a given class. अभी मान लो यार मेरे पास है बेटा क्लास 0 टू 10, इसका मुझे क्लास मार्क फाइंड आउट करना है। तो क्लास मार्क एकदम सिंपल है यार, up, uh, lower class limit plus upper class limit divided by 2, है ना। मतलब इसका बस एवरेज फाइंड आउट करो, आपको क्लास मार्क मिल जाएगा। 0 प्लस 10 क्या होता है बेटा? 10, सो 10 बाई 2 क्या होता है? 5। मतलब किसी भी क्लास का क्लास मार्क फाइंड आउट करना है तो जो दो एंट्रीज आपको वहां पे दिख रही, lower class limit upper class limit, उसका एवरेज फाइंड आउट करो, है ना। तो 0 टू 10 का क्लास मार्क क्या आएगा? 5 आएगा। 10 टू 15 का क्लास मार्क क्या आएगा? 10 प्लस 15 करो 25 होगा, डिवाइडेड बाय 2 कितना आएगा क्लास मार्क? 12.5। मतलब उस क्लास का आपको एवरेज फाइंड आउट करना है, वही होता है क्लास मार्क। समझ में आया? तो उसका फॉर्मूला देखो यहाँ पे, lower class limit plus upper class limit divide by 2। For example class mark for the class 11 to 15 क्या आएगा? 11, यहाँ पे 15, एडिशन 26 होता है, 26 बाई 2 13। तो इस क्लास का क्लास मार्क क्या हो जाएगा बेटा? 13 होगा। I hope सबको क्लियर है। क्लास मार्क तो अभी आप फाइंड आउट कर सकते हैं बेटा। यस, चलो आगे बढ़ते हैं। अब आता है बेटा क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या बोल रहा है? If class mark is 10 and class width is 6 then find the class. अब क्लास मार्क भी आपको पता है कैसे फाइंड आउट करते हैं और क्लास विड्थ भी आपको पता है। मैं फिर से एक बार रिकॉल करके देता हूं। क्लास मार्क फाइंड आउट करना है तो lower class limit plus upper class limit divide by 2। आपको अगर क्लास विड्थ फाइंड आउट करनी है तो क्या करते हैं आप? Upper class limit minus lower class limit, तो ये इससे आपको क्लास साइज या फिर क्लास विड्थ पता चल जाएगी, है ना। तो अब ये क्वेश्चन सॉल्व करते हैं बेटा। Class mark is 10 and class width is 6, then find the class. तो आपको लोअर क्लास लिमिट और अपर क्लास लिमिट पता ही नहीं है, बट आपको क्लास मार्क पता है और क्लास विड्थ भी पता है, है ना। तो कैसे फाइंड आउट करेंगे वो क्लास, कैसे फाइंड आउट करेंगे? तो एक काम करते बेटा, यहाँ पे, यहाँ पे मैं लिखता हूं let lower class limit, lower class limit be x and upper class limit Upper class limit B Y. अब आपको लोअर क्लास लिमिट और अपर क्लास लिमिट पता है, मतलब ऐसा इस टाइप का कुछ क्लास है, है ना। तो यार इस टाइप का अगर क्लास है तो आप क्लास मार्क तो इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं। कैसे? दोनों का एवरेज ही करना है सर। क्लास मार्क का मतलब क्या होता है, दोनों का एवरेज करो। तो यहाँ पे मैं लिखूँगा बेटा class mark, class mark is equal to क्या होगा फिर, x plus y by two. और आपको क्लास मार्क दिया हुआ है टेन, राइट। तो ये हो जाएगा बेटा ten is equal to x plus y by two. तो यहाँ से टेन इंटू टू करेंगे तो ट्वेंटी हो जाएगा, मतलब x प्लस वाई कितना आया twenty. This is equation number one. Clear बेटा, this is equation number one. अब आते बेटा हम क्लास विड्थ पे। क्लास विड्थ आपको गिवन है बेटा सिक्स। क्लास विड्थ का फॉर्मूला आपको पता है, तो यहाँ पे लिखते हैं क्लास विड्थ। क्लास विड्थ होता है बेटा upper class limit minus lower class limit, बराबर ना। तो यहाँ पे करेंगे हम y minus x. Class width हमें गिवन है six, six is equal to y minus x, this is equation number two, है ना। बस अब दो इक्वेशन को सॉल्व करना है, तो दोनों इक्वेशन को कैसे सॉल्व करेंगे बेटा, तो यहाँ पे लिखते हैं adding, adding equation one and equation two, है ना। इक्वेशन वन, बस मैं यहाँ पे ये x को पहले लिख रहा हूं, x का साइन माइनस ही है तो माइनस एक्स उसको पहले लिख रहा हूं बस, और y प्लस है, minus x plus y is equal to six, और इधर क्या है बेटा x plus y is equal to twenty, है ना, x plus y is equal to twenty. ये समझ में आया? यही सेम इक्वेशन है, मैंने बस x को पहले लिखा है, y को बाद में लिखा है। अब ये दोनों कैंसिल, मैं ऐड ही कर रहा हूं, तो ये बचेगा यहाँ पे two y is equal to twenty six, मतलब y की वैल्यू क्या आ रही है बेटा थर्टीन। Y अगर थर्टीन है और x प्लस वाई अगर ट्वेंटी है तो x कितना आएगा, सेवन आएगा, बराबर। मतलब हमें क्लास तो पता चल गया, क्लास क्या है फिर सेवन टू थर्टीन है। क्लास क्या है बेटा सेवन टू थर्टीन है। सो देयरफॉर यहां पे लिखेंगे class is seven to thirteen. I hope सबको क्लियर होगा। अभी आप फिर से चेक करके देखना बेटा, सेवन टू थर्टीन अगर क्लास होगा तो इसका क्लास मार्क कैसे फाइंड आउट करेंगे, एवरेज। इसका एवरेज कितना आएगा, सेवन टू थर्टीन का एवरेज कितना, सॉरी इसका सेवन और थर्टीन का एवरेज क्या आएगा, टेन आएगा, क्योंकि एडिशन ट्वेंटी होता है, बाय टू करेंगे तो टेन होगा। इसका क्लास साइज सेवन और थर्टीन, सिक्स का आ रहा है तो बराबर है ना, तो दोनों भी आंसर्स हमारे, मतलब हमारा आंसर करेक्ट है क्योंकि दोनों भी यहाँ पे जो गिवन डेटा है वो परफेक्टली मैच हो रहे हैं। क्लियर? चलो बेटा आगे बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, कंप्लीट द फॉलोइंग टेबल। ये तो सिंपल है यार, ये तो फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल दिया, उसको कंप्लीट करना है। यहाँ पे देखो एक बंच दिख रहा है, तो एक बंच होता है पांच का, तो ये आ जाएगा बेटा फाइव। यहाँ पे पांच पांच दस और ये कितना होगा चार, मतलब नाइनटीन। समझ में आ रहा है ना? तो ये काउंट करना बहुत आसान है क्योंकि बंच बंच में दिया है, टेन टेन और ये फोर, सॉरी नाइनटीन नहीं है, टेन टेन सॉरी फाइव फाइव टेन और फोर फोर्टीन, तो ये आएगा बेटा फोर्टीन। यहाँ पे तो कुछ पता नहीं है हमें, एक काम करते ये फोर है ना, इसको फोर लिखते हैं। अब टोटल कितना है बेटा, टोटल तो थर्टी फाइव है, बराबर। तो ये टोटल थर्टी फाइव अगर करना है तो इनका एडिशन करो पहले, कितना आता है, ये तो नाइनटीन हो गया, ट्वेंटी थ्री, ओके ये ट्वेंटी थ्री है, बट यहाँ पे तो थर्टी फाइव है, मतलब ये टोटल थर्टी फाइव में से अगर ये तीन माइनस करेंगे तो बचा हुआ यही आएगा ना। तो एक काम करते हैं, फिर ये थर्टी फाइव है, इसमें से हम ये तीनों को माइनस करेंगे, फाइव प्लस फोर्टीन प्लस फोर, तो इसको स, इन सबको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये कितना होता है बेटा, ये ट्वेंटी थ्री है, तो थर्टी फाइव माइनस ट्वेंटी थ्री करेंगे तो कितना आएगा, ट्वेल्व आएगा। समझ में आ रहा ना? अभी फिर से एक बार करके देखो, ये five plus fourteen plus twelve plus four करके देखो, सबका एडिशन थर्टी फाइव ही आएगा। एक मिसिंग था तो हमने क्या किया, टोटल में से ये जो अवेलेबल है उनको माइनस कर दिया तो हमें ट्वेल्व मिलेगा, बराबर। अब पूरा का पूरा एडिशन करके देखो आपको थर्टी फाइव ही मिलेगा। तो यहां पे अगर ट्वेल्व आ रहा है तो इसको हम टैली मार्क में कैसे लिखेंगे, एक दो तीन चार, है ना, ट्वेल्व है तो हमें दो बंच करने पड़ेंगे। ओके ये दस हो गए, अब ये दो है ना, बारह। तो I hope सबको क्लियर होगा। तो ये है बेटा इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। अब क्या बोल रहे थे, value of pi up to 50 decimal places is given below. हमें पता है पाई की वैल्यू क्या होती है बेटा, पाई की वैल्यू होती है three point one four डो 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 डो, ये कभी एंड नहीं होगा, है ना, ये रिकरिंग है यार। इसको अप्रोक्सीमेट वैल्यू हम कैलकुलेशन के लिए हम ऐसे भी लेते ट्वेंटी टू बाई सेवन, बराबर, बट उसकी वैल्यू ये अप्रोक्सीमेट है, उसकी वैल्यू ऐसी होती है, एग्जैक्ट अगर हम देखेंगे तो ऐसी है जो कि भी, जो कभी खत्म नहीं होती है, है ना, ये कभी रुकेगा नहीं अभी, बराबर। तो यहां पे आपको ना उसकी एक वैल्यू गिवन है जो कि डेसिमल के बाद 50 डिजिट तक गिवन है, बराबर। From this information prepare an ungrouped frequency distribution table of digit appearing after the decimal point. तो डेसिमल पॉइंट के बाद जितने भी डिजिट्स अपीयर हो रहे उसका अनग्रुप्ड फ्रीक्वेंसी टेबल आपको बनाना है, ग्रुप नहीं बनाना है, जैसे फाइव टू टेन, टेन टू ऐसा नहीं बनाना है। अनग्रुप्ड मतलब जैसे टू है तो एक ही बार लिखो टू थ्री फोर फाइव सिक्स ऐसा अनग्रुप, उसमें ग्रुप्स नहीं बनाने हैं। और उसका एक फ्रीक्वेंसी टेबल बनाना है तो बहुत ही सिंपल है यार। देखो सबसे छोटी वाला डेसिमल के बाद आ जीरो आ रहा है, वन भी आ रहा है, टू भी आ रहा है, थ्री भी आ रहा है, फोर भी दिख रहा है, फाइव भी दिख रहा है, हाँ फाइव भी है। अच्छा अच्छा चलो, मतलब ये जीरो टू नाइन आपको यहाँ पे दिख रहा है क्लियरली, आप देखो तो यहाँ पे लिखता हूँ बेटा मैं डिजिट्स, डिजिट्स कौन कौन से हैं, डिजिट्स यहाँ पे लिखते बेटा tally mark, ungrouped frequency distribution table बनाना है ना हमें, तो टैली मार्क, और यहाँ पे लिखते हैं हम फ्रीक्वेंसी। क्लियर बेटा?
देखो अब ये हो जाएगा यहाँ पे जीरो से लेकर नाइन तक डिजिट आ रहे हमें पता है, तो इसको मैं ऐसा लिखता हूँ बेटा जीरो, फिर आएगा one two three four five six seven eight और नाइन, ठीक है। अब जीरो कितनी बार है बस आपको काउंट करना है। मैं आपको स्टार्टिंग के कुछ बता देता हूं, जैसे देखो एक भी मिस नहीं होना चाहिए, एक दो, है ना। जीरो टू टाइम्स दिख रहा है मुझे यहाँ पे, जीरो अगर टू टाइम्स है तो मैं क्या करूंगा, जीरो टैली मार्क आएगा यहाँ पे दो और यहाँ पे लिखेंगे टू। क्लियर बेटा। अब वन कितनी बार है, एक दो, जैसे कट कर दो, देखो दो तीन चार पांच, है ना। तो यहां पे करेंगे बेटा वन टू थ्री फोर और फाइव, तो यहां पे आएगा फाइव। क्लियर। सिमिलरली अब टू कितनी बार है, एक दो तीन चार पांच, बस पांच, है ना। तो वन टू थ्री फोर और ये फाइव, ये हो जाएगा फाइव। क्लियर बेटा। तो ऐसे ही आपको काउंट करते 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 जाना, थ्री कितनी बार है, फोर कितनी बार है, फाइव कितनी बार है, सिक्स सेवन एट नाइन कितनी बार है, और इसको एक टेबल के फॉर्म में आपको रिप्रेजेंट करना है, तो उसी को हम बोलते हैं फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल। अनग्रुप्ड है तो यहां पे हमने कोई ग्रुप बनाया भी नहीं, डायरेक्ट जीरो टू नाइन डिजिट्स लिख दिए। I hope सबको क्लियर होगा। तो ये काउंटिंग करके आप बाकी का काम तो कर देंगे बेटा, है ना। यस, सब कुछ अगर रेडीमेड मिलेगा तो आप क्या करेंगे फिर, है ना। देखो मैंने आपको गाइडेंस तो किया है कि आपको कैसे कैसे करना है, पूरा डिटेल में बता दिया है, बचा हुआ आप तो कर सकते हैं यार, पूरा रेडीमेड ही देना ऐसा जरूरी नहीं होता है ना। समझ में तो आया होगा सबको कि करना क्या है इस क्वेश्चन में, बस काउंटिंग ही करनी है और वहां पे उसके आगे नंबर्स लिख देने हैं, उतना तो आप कर पाएंगे ऐसा लगता है मुझे। कर सकते हैं? यस, कमेंट बॉक्स में लिख दो कि हाँ सर हम कर सकते हैं, और फटाफट टेबल कंप्लीट करके फिर कमेंट बॉक्स में आप कमेंट लिख सकते हैं yes sir it is done. Counting तो आता है ना सबको, किसी को कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है? हाँ हाँ चलो, तो ऐसे ही आपको इसको आगे कंटिन्यू करना है बेटा, ठीक है। ये नंबर्स यहाँ पे आप भर दो, तो ये होता है, इसको हम बोलेंगे ungroup frequency distribution table. Clear बेटा? चलो आगे बढ़ते हैं। अब आता है in the tables given below class mark and frequency is given. Class mark and frequency is given, ठीक है। क्लास मार्क एंड फ्रीक्वेंसी, तो ठीक है, इसको मैं क्लास मार्क बोलता हूं, इसको मैं क्लास मार्क बोलता हूं, ठीक है। Construct the frequency table taking inclusive and exclusive classes. अब इस क्वेश्चन में थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना है। यहां पे आपको फ्रीक्वेंसी टेबल बनाने हैं जिसमें इंक्लूसिव एंड एक्सक्लूसिव क्लासेस लेने हैं, ठीक है बेटा। तो ध्यान से देखो अभी क्या बोल रहे हैं। ये क्लास मार्क आपको गिवन है, है ना। क्लास मार्क क्या है, फाइव है, फिफ्टीन है, ट्वेंटी फाइव है और थर्टी फाइव है, राइट। अब थोड़ा सा पीछे आते बेटा, ठीक है। क्लास मार्क आपको गिवन है, कदा सिंपल वाला देखते हैं, नहीं ठीक, ये वाला देखो, है ना बेटा। यहाँ पे आपको ये क्लास देखो फाइव टू टेन है बेटा क्लास, मैं इधर आपको बता देता हूँ एक बार फटाफट सिंपल तरीके से। टेन टू फिफ्टीन है और फिफ्टीन टू ट्वेंटी है। तो यहां से हम क्लास मार्क कैसे फाइंड आउट करते हैं बेटा, इसका क्लास मार्क हम कैसे फाइंड आउट करेंगे, दोनों का एडिशन डिवाइड बाय टू करेंगे, बराबर। दोनों का एडिशन कितना होता है फिफ्टीन, फिफ्टीन डिवाइड बाय टू क्या करेंगे बेटा सेवन पॉइंट फाइव। इसका क्लास मार्क क्या आएगा, ये आएगा बेटा ट्वेल्व पॉइंट फाइव। इसका क्लास मार्क क्या आएगा, ये आएगा बेटा सेवनटीन पॉइंट फाइव, बराबर ना। तो आपको उस क्वेश्चन में ये वाला दिया है और ये फाइंड आउट करना है, समझ में आ रहा है। क्लास मार्क गिवन है और आपको क्लास इंटरवल या फिर क्लास फाइंड आउट करना है। कैसे करेंगे देखो यार, इसको यूज करके हम ये कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं। इसमें देखो ना गैप कितना है, फाइव फाइव का है ना, फाइव फाइव बराबर। तो ये फाइव का गैप है, तो इस फाइव को यूज करके हम फाइव टू टेन ये क्लासेस कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं। तो सिंपल है, इसमें अगर नहीं फाइव का, हाँ फाइव का ये, यस फाइव का है, तो एक काम करेंगे यार, फाइव का अगर गैप है तो हम क्या करते हैं, फाइव डिवाइडेड बाय टू करो तो कितना आएगा, मतलब जो भी इसमें क्लास मार्क में जो भी आपको गैप दिख रहा है, जो भी आपको गैप दिख रहा है फाइव का है तो उसको फाइव, उसको डिवाइड बाय टू करो तो टू पॉइंट फाइव आ रहा है। तो इसमें अगर मैं टू पॉइंट फाइव सब्ट्रैक्ट करूं तो फाइव मिलेगा, इसमें टू पॉइंट फाइव ऐड करूं तो टेन मिलेगा। समझ में आ रहा है। अब देखो फिर से एक बार, एक फाइव टू टेन अगर मिल गया तो उसके बाद तो आप कर सकते हैं। पहला क्लास बस फाइंड आउट करना है, तो उसके लिए हमने क्या किया, एक बार कंक्लूड कर देता हूं। जो भी क्लास मार्क आपके पास दिख रहा था उसका हमने डिफरेंस फाइंड आउट किया, क्लास मार्क के बीच में डिफरेंस फाइंड आउट किया तो पांच का डिफरेंस मिला, तो उसको मैंने टू से डिवाइड कर दिया तो टू पॉइंट फाइव मिला। तो मैंने क्या किया फिर, पहला जो क्लास मार्क है उसमें से टू पॉइंट फाइव सब्ट्रैक्ट कर दिया और टू पॉइंट फाइव ऐड कर दिया। टू पॉइंट फाइव सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना आएगा, फाइव आएगा, टू पॉइंट फाइव ऐड करेंगे तो टेन आएगा। तो एक बार फाइव टू टेन तो मिल गया ना, उसके बाद तो हम कर सकते हैं फिर, ठीक है, five to ten, ten to fifteen, fifteen to twenty. I hope सबको क्लियर है। अब आते बेटा उसी क्वेश्चन पे, हाँ यहाँ पे वो क्वेश्चन है ना बेटा, तो मैं इसको ना यहीं पे कर रहा हूं, यहीं पे मैं आपको इंक्लूसिव और एक्सक्लूसिव दोनों भी बता देता हूं। देखो ठीक है बेटा, तो यहां पे मैं कंसिडर करता हूं ये एक्सक्लूसिव है और ये है बेटा इंक्लूसिव, ठीक है, ये इंक्लूसिव है और ये एक्सक्लूसिव है, ठीक है। एक्सक्लूसिव में हमें पता है continuous होता है और इंक्लूसिव में discrete होता है। तो अब ये फाइव है और ये फिफ्टीन है, ये ट्वेंटी फाइव है, ये थर्टी फाइव है, तो इसके बीच में डिफरेंस कितना बेटा, क्लास मार्क के बीच में डिफरेंस कितना है फाइंड आउट करना था हमें, क्लियर है ना। तो इसमें डिफरेंस तो सर टेन का है, है ना, तो फिफ्टीन माइनस फाइव करेंगे तो टेन आ रहा है, है ना, तो टेन आ रहा है तो उसको हम टू से डिवाइड करेंगे तो क्या आ रहा है बेटा, फाइव आ रहा है। जैसे हमने उधर भी किया था, दो क्लास मार्क के बीच में डिफरेंस पांच का आ रहा था, उसको मैंने टू से डिवाइड किया तो टू पॉइंट फाइव आया। टू पॉइंट फाइव सब्ट्रैक्ट करो, टू पॉइंट फाइव ऐड करो, तो आपको लोअर क्लास लिमिट और हायर क्लास लिमिट मिलेगी। तो यहाँ पे दो क्लास मार्क के बीच में डिफरेंस टेन का आ रहा है, उसको डिवाइड बाय टू करेंगे तो फाइव का आ रहा है। तो अब फाइव सब्ट्रैक्ट करो और फाइव ऐड करो, तो इसमें फाइव सब्ट्रैक्ट करेंगे तो जीरो आएगा, फाइव ऐड करेंगे तो टेन आएगा। तो समझ में आ गया हमें, जीरो टू टेन है, टेन टू ट्वेंटी है, ट्वेंटी टू थर्टी है, तो एकदम सिंपल हो गया ना, थर्टी टू फोर्टी है। क्लियर बेटा? तो ये हो गया हमारा एक्सक्लूसिव मतलब continuous वाला, एक्सक्लूसिव मतलब continuous, zero to ten, ten to twenty, twenty to thirty, thirty to forty. तो देखो अभी आप करके देखना बेटा, इसका अगर आप एवरेज निकालेंगे तो फाइव आएगा, है ना। क्लास मार्क तो वैसे ही फाइंड आउट करते हैं ना, इसका इन दोनों का एवरेज, इन दोनों का एवरेज देखो फिफ्टीन आ रहा है, इनका एवरेज ट्वेंटी फाइव है, इनका एवरेज थर्टी फाइव है, तो हम बराबर जा रहे हैं, है ना। अब इसी को अगर मुझे इंक्लूसिव में कन्वर्ट करना है तो क्या करेंगे, इंक्लूसिव में करना है बेटा, तो हम क्या करेंगे, इसमें पॉइंट फाइव ऐड कर दो और इसमें पॉइंट फाइव सब्ट्रैक्ट कर दो, क्योंकि हमें गैप बनाना है वन का। इंक्लूसिव मतलब होता है discrete जिसमें गैप होता है, तो इसमें मैंने पॉइंट फाइव से इसको आगे शिफ्ट कर दिया और इसको पीछे शिफ्ट कर दिया, मतलब एक का गैप बनेगा यहाँ पे। कैसे देखो, अभी इसको पॉइंट फाइव ऐड करता हूँ, इसमें पॉइंट फाइव सब्ट्रैक्ट करता हूँ, दिख रहा है नाइन पॉइंट फाइव से टेन पॉइंट फाइव का एक का गैप आ रहा है। अब इसको क्या करता हूं मैं, नाइनटीन पॉइंट फाइव और इसको करेंगे बेटा ट्वेंटी नाइन पॉइंट फाइव, इसको करेंगे ट्वेंटी नाइन नहीं, इसको करेंगे थर्टी पॉइंट फाइव, इसमें पॉइंट फाइव ऐड कर देंगे और इसमें पॉइंट फाइव सब्ट्रैक्ट करेंगे, है ना। देखो आपको एक का ब्रेक दिख रहा है बेटा, यहाँ पे गैप दिख रहा है एक का, ये देखो यहाँ पे एक का गैप है, यहाँ पे भी नहीं, यहाँ पे गैप नहीं दिख रहा है, यहाँ पे गलत कर दिया मैंने, यहाँ पे इसमें, इसमें मुझे ऐड करना है, इसमें मुझे पॉइंट फाइव ऐड करना है और इसमें पॉइंट फाइव सब्ट्रैक्ट करना है। देखो अभी नाइन पॉइंट फाइव से टेन पॉइंट फाइव है, नाइनटीन पॉइंट फाइव से ट्वेंटी पॉइंट फाइव है, ट्वेंटी नाइन पॉइंट फाइव से थर्टी पॉइंट फाइव है, तो एक एक का गैप दिख रहा है। तो ये हो गया बेटा इंक्लूसिव क्लास और ये हो गया एक्सक्लूसिव क्लास। तो सिमिलरली आपको यहाँ पे करना है, तो ये वाला भी मैं ही बताऊंगा, फिर आपको और क्लियर हो जाएगा। तो सबसे पहले बेटा यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा मैं एक्सटेंड कर लेता हूं इधर, ठीक है, और यहां पे हम करेंगे फिर इंक्लूसिव और एक्सक्लूसिव, ठीक है बेटा। ये है हमारा एक्सक्लूसिव और ये है हमारा इंक्लूसिव, राइट। क्या करना था, सबसे पहला स्टेप क्या बोला था मैंने, क्लास मार्क के बीच में डिफरेंस देखो, किसी भी दो क्लास मार्क के बीच में डिफरेंस देखो, दो का आ रहा है, तो डिफरेंस अगर दो का है तो उसको हम फिर से टू से डिवाइड करेंगे तो हमारा आंसर आ रहा है वन। तो अब क्या करना है, एक बार वन सब्ट्रैक्ट करो और वन ऐड करो, इसमें वन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमें मिलेगा ट्वेंटी वन और वन ऐड करेंगे तो मिलेगा ट्वेंटी थ्री, मतलब मिल गया हमें क्लास।
फिर इसके आगे तो हमें पता है 23 से 25, क्योंकि एक्सक्लूसिव है तो continuous होगा, देन 25 से 27, देन 27 से 29। अब अभी क्रॉस चेक करके देखना, उल्टा करके देखना, इसका क्लास मार्क देखो बराबर यही आएगा, सबका क्लास मार्क ये मैच हो जाएगा। अब इंक्लूसिव करना है तो क्या करेंगे, इसमें 0.5 ऐड करेंगे तो 21.5 से लेके इसमें 0.5 सब्ट्रैक्ट करेंगे 22.5, बराबर। इसमें 0.5 ऐड करो 23.5 से लेके इसमें 0.5 सब्ट्रैक्ट करो, इसमें 0.5 ऐड करो, इसमें 0.5 सब्ट्रैक्ट करो, इसमें 0.5 ऐड करो, इसमें 0.5 सब्ट्रैक्ट करो। क्लियर बेटा? देखो 22.5, 23.5, 24.5, 25.5, 26.5, 27.5। तो ये हो गए बेटा आपके दोनों भी क्वेश्चन के आंसर्स। आई होप सबको क्लियर होगा कि हमने कैसे कैसे बनाए, एक्सक्लूसिव और इंक्लूसिव क्लासेस कैसे बनाए, आप सबको क्लियर होगा। क्लास मार्क में जो डिफरेंस है उसको डिवाइड बाय 2 करो, जो भी आपका आंसर है वो ऐड सब्ट्रैक्ट और ऐड करो तो आपको discrete क्लास मिलेगा, और discrete या फिर एक्सक्लूसिव क्लास बोलते हैं उससे आप इंक्लूसिव क्लास फाइंड आउट कर सकते हैं। क्लियर बेटा? चलो आगे बढ़ते हैं। अब हमारा प्रैक्टिस सेट का 8 नंबर का क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है बेटा, in a school 46 students of 9th standard were told to measure the length of the pencil in their compass boxes. उनके कंपास बॉक्स में जो पेंसिल है उनको उसकी लेंथ मेजर करने के लिए बोला था और टोटल स्टूडेंट कितने हैं, 46 है। तो बाय टेकिंग इंक्लूसिव क्लासेस, अब यहाँ पे आपको क्लासेस कैसे लेने हैं ऑलरेडी बता दिया है, 0 टू 5, 5 टू 10, 10 टू 15 ऐसे क्लासेस लेने हैं और इसका एक फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल बनाना है। तो बहुत ही सिंपल है यार, मैं आपको यहाँ पे छोटा सा एक स्टार्ट करके देता हूं, आपको इसको कंटिन्यू करना है बस, है ना। स्टार्ट कैसे करेंगे बेटा, देखो यहाँ पे आएगा, यहाँ पे आएगा बेटा क्या था वो, क्लास लिखेंगे हम, है ना। यहाँ पे लिखते बेटा क्लास, और क्लास आपको कैसे लेने के लिए बोला है, 5 टू 10, 10 टू 15, ठीक है। इसके आगे 15 टू 20 आप कंटिन्यू कर सकते हैं जहां तक भी आपको लग रहा है। लास्ट एंट्री क्या है आप देख सकते हैं। अब देखो 5 टू 10 यहां पे आएगा बेटा टैली मार्क, टैली मार्क, और यहां पे क्या होगा, फ्रीक्वेंसी, ठीक है। अब 5 टू 10 में कितने, मतलब जो डेटा है वो 5 टू 10 में कितना डेटा है वो आपको यहाँ पे देखना बेटा। सॉरी 5 टू 10 ने पहला क्या है, 0 टू 5, सॉरी है 0 टू 5 देखना है पहले, देन आएगा 5 टू 10, देन आएगा 10 टू 15, और ये कंटिन्यू आगे बढ़ता जाएगा। अब 0 टू 5 में कौन कौन है, उन्होंने आपको बोला है कि इंक्लूसिव ले लो, मतलब 0 और 5 दोनों को भी इंक्लूड करना है इसी में, समझ में आ रहा है, 0 और 5 दोनों भी इसमें इंक्लूड हो जाएंगे। तो अब क्या करते बेटा, कितने देखो 0 और 5 के बीच में 1 2, 5 को भी आपको इंक्लूड करना है, 3 4 पांच, फाइव पॉइंट फाइव नहीं आएगा, छः, ठीक है। बट वैसे देखा जाए ना तो जीरो टू फाइव में फाइव नहीं आएगा। अब यहाँ पे इंक्लूसिव लिखा है बट ये गलत हो सकता है। फाइव को इसको यहाँ पे कैंसिल कर दो बेटा, क्योंकि zero to five, five to ten का मतलब क्या होता है कि फाइव इसमें इंक्लूड नहीं होगा, फाइव इसमें इंक्लूड होगा। तो हमारे पास एक दो तीन चार पांच, तो यहाँ पे पांच आएंगे बेटा, वन टू थ्री फोर और फाइव, तो ये हो जाएगा फाइव। वैसे आप क्या करेंगे फाइव टू टेन, तो फाइव से लेके टेन तक, बट टेन अगर आता है तो नेक्स्ट क्लास में आपको यहाँ पे इंक्लूड करना है, वो तो आपको पता है, एक्सक्लूसिव क्लास का रूल आपको पता है, जिसमें continuous क्लास भी हम बोलते हैं। तो फाइव जो अपर हाईएस्ट स्कोर होता है वो हमेशा इधर ऐड होगा, यहाँ पे ऐड नहीं होगा। तो जीरो टू फाइव में आप फाइव तक ही लेना है, फाइव अगर आता है तो इसमें लेना है। तो देखो वन टू थ्री फोर और फाइव, ये वाला जो स्कोर है वो जीरो टू फाइव में आएगा। तो सिमिलरली आपको यहाँ पे इसको कंटिन्यू करना है, तो ये बन जाएगा बेटा आपका frequency distribution table. I hope सबको क्लियर होगा। तो इसी के साथ आज का जो लेक्चर है वो हो जाता है बेटा खत्म। तो आज की क्लास में हमने क्या देखा, डेटा को क्लासीफाई कैसे किया जा सकता है। तो डेटा को हम अलग-अलग तरीके से क्लासीफाई कर सकते हैं फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल बना के, जिसमें अनग्रुप्ड होता है और ग्रुप्ड होता है। ग्रुप्ड में दो अलग-अलग टाइप से, एक होता है इंक्लूसिव जो कि discrete होता है, दूसरा होता है एक्सक्लूसिव जिसको हम continuous बोलते हैं। तो ये हो गया। Then होता है, हाँ, फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल पर हमने देखा जिसमें स्कोर या फिर क्लास बोलते हैं उसको, then tally mark और देन फ्रीक्वेंसी, इसको हम बोलते हैं बेटा frequency distribution table. Then practice set 7.3 के हमने क्वेश्चंस कवर किए और I hope सबको क्लियर होगा। तो बेटा आज का लेक्चर हम यहीं पे करेंगे स्टॉप और फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए bye bye, take care and have a nice day.